क्लिक करो Subscribe बटन पे और प्रेस करो इस बेल आइकन पे ताकि आप देख सको वीडियो सबसे पहले। तो आप देख सकते हो लास्ट वीडियो में हमने यहाँ तक कंप्लीट कर दिया था, जिसमें मैंने डिजाइनर का पार्ट दिखा दिया था और आपको ब्लॉक सारे सेट करके दिखा दिया। तो इस वीडियो में हम फायरबेस का कनेक्शन देखेंगे, जो कि फायरबेस के थ्रू हमारा जो डेटा रहेगा, यूजर का ईमेल वगैरह एक्सेस होएगा और उसके थ्रू ही लॉगिन होएगा। तो आपने लास्ट वीडियो अभी तक नहीं देखा तो लास्ट वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जो कि पार्ट वन के नाम से, जिससे आपको ईजिली पता चल जाएगा आगे का प्रोसेस। तो लास्ट वीडियो जाके आप देख लीजिए। तो हम बात करते हैं जैसे कि आगे आपको फायरबेस इसमें कनेक्ट कैसे करना है। तो जैसे आपको न्यू टैब ओपन करना है, इधर आपको डालना है फायरबेस। तो आप देख सकते हो मैं फायरबेस की वेबसाइट ओपन कर लेता हूँ। तो इधर मैंने ऑलरेडी लॉगिन किया हो, तो आपने लॉगिन साइन अप वगैरह नहीं किया तो इधर ईजिली तरीके से आप जैसे फेसबुक वगैरह का लॉगिन साइन अप करते हो वैसे कर सकते हो। अब इधर मैं गेट स्टार्ट पे क्लिक करता हूँ। गेट स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद इधर मैं एक न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करूंगा, जिसके अंदर ही मैं एक कनेक्शन करके दिखाऊंगा। तो इधर आप देख सकते हो आपको ऐड अ प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है। ऐड अ प्रोजेक्ट पे क्लिक करने के बाद इधर आपको अपने प्रोजेक्ट का नाम रखना है। तो प्रोजेक्ट का नाम जैसे कि मैं Google Sign इन, तो आप देख सकते हो Google Sign इन और I accept term and condition, और इधर जो कि क्रिएट अ प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देता हूँ। तो मेरा प्रोजेक्ट क्रिएट हो गया। अब मैं कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो इधर आपको जो प्रोजेक्ट सेटिंग में आना, ऊपर आप देख सकते हो प्रोजेक्ट सेटिंग का ऑप्शन रहेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करोगे तो आप देख सकते हो आईओएस, एंड्रॉइड और इधर आप देख सकते हो कोडिंग का सिंबल दिखेगा। तो इधर आपको एंड्रॉइड पे क्लिक करना है। एंड्रॉइड पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो एंड्रॉइड पैकेज नेम, तो आपको इधर पैकेज नेम डालना। अब ये पैकेज नेम क्या है, जैसे कि हमने ये प्रोजेक्ट कंप्लीट किया था जिसके अंदर मैंने आपको ब्लॉक वगैरह सेट करके दिखाया था। तो इधर मैं स्क्रीन वन के अंदर आ जाता हूँ। स्क्रीन वन के अंदर आने के बाद डिजाइनर में आना है। डिजाइनर में आने के बाद आपको स्क्रीन वन पे क्लिक करना है। इधर नीचे स्क्रॉल करना, नीचे स्क्रॉल करोगे तो आप देख सकते हो इधर पैकेज नेम, तो इधर आपको पैकेज नेम कंपलसरी डालना। तो कॉम डॉट से आपको पैकेज नेम रखना। ये पैकेज नेम होता क्या है, जैसे आपने आप कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल किया रहेगा, शेयर किया रहेगा, तो आपने प्ले स्टोर पे देखा रहेगा। तो आप देख सकते हो जैसे कि ये व्हाट्सअप का प्ले स्टोर पे एप्लीकेशन है, तो इधर आप देख सकते हो इसका लिंक है। लिंक में आप देख सकते हो इक्वल टू के बाद ये कॉम और ये व्हाट्सअप लिखा हो कॉम डॉट व्हाट्सअप, तो ये होता है पैकेज नेम। सबके अंदर मैं दिखा देता हूँ। जैसे आप देख सकते हो इक्वल टू के बाद देख सकते हो हाइक का com dot B S B dot hike, तो ये होता है पैकेज नेम। ये पैकेज नेम होता है, ये हमारा एप्लीकेशन का जो कि पैकेज नेम से व्हाट्स ये प्ले स्टोर पे सर्च किया जाता है। तो आप देख सकते हो जैसे कि स्टार्टिंग का आगे का सेम टू सेम रहेगा सभी का, ये इक्वल टू के पहले जहां तक आप देख सकते हो इक्वल टू के पहले जो भी है सबका सेम टू सेम रहेगा। इसके बाद जो रहेगा कॉम के बाद वो हमारा पैकेज नेम होता है। तो इधर मैं लिख देता हूँ कॉम डॉट गूगल, गूगल्स लिख देता हूँ, कॉम डॉट गूगल्स। तो ये मैंने पैकेज नेम बना दिया। अब ये पैकेज नेम को मैं कॉपी करूंगा, कॉपी करके बाद में फायरबेस के अंदर आऊंगा। इधर आप देख सकते हो एंड्रॉइड पैकेज नेम में इधर मैं पेस्ट कर दूंगा। तो ये कंपलसरी आपको ये करना पड़ेगा। पैकेज नेम डालने के बाद आपको पूछा जाएगा ऐप का नाम, तो इधर आपको अपने ऐप का नाम डालना। तो ऐप का नाम जैसे आप देख सकते हो Google Sign इन विथ ये वाला जो कि मेरा ऐप का नाम है, ये मैं कॉपी करता हूँ, इधर मैं पेस्ट कर देता हूँ। और इधर बीच में अंडरस्कोर है, ये मैं हटा देता हूँ। तो आप देख सकते हो ये मैंने अंडरस्कोर।
हटा दिया। अब ये ऐप का नाम आपको कहाँ दिखेगा देख सकते हो, जैसे स्क्रीन वन के अंदर मैं ऊपर स्क्रॉल करता हूँ, इधर आप देख सकते हो स्क्रीन वन है, इधर मैं स्क्रॉल करता हूँ तो इधर आप देख सकते हो ये मेरा ऐप का नाम है। तो इधर मैं ये जो कि हटा देता हूँ, आप देख सकते हो ये मैंने अंडरस्कोर बीच में से हटा दिया। तो ये मैंने ऐप का नाम, तो ये मैंने ऐप का नाम इधर दे दिया। अब इसके बाद फिर आपको रजिस्टर ऐप पे क्लिक करना है और नीचे वाला आप देख सकते हो तीसरा ऑप्शन है डीबग साइनिंग सर्टिफिकेट, तो उस पर आपको कुछ नहीं करना। अब इसके बाद आपको वापस से नेक्स्ट पे क्लिक करना, आप देख सकते हो वन टू थ्री ये चार प्रोसेस है, चार प्रोसेस को कंप्लीट करना है। तो इधर नेक्स्ट पे क्लिक करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद वापस से आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो आपने ये देख सकते हो चौथा प्रोसेस रहेगा, इधर आपको स्किप दिस स्टेप, इस पे आपको क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो इस तरह का पेज लोड हो जाएगा। इधर आपको नीचे स्क्रॉल करना है, नीचे स्क्रॉल करने के बाद ऐड फिंगरप्रिंट, अब ये वाला आपको इधर फिंगरप्रिंट ऐड करना है। अब इधर फिंगरप्रिंट क्या है, तो आपको एक सर्टिफिकेट ऐड करना पड़ता है जिससे वेरीफाई होता है जो एप्लीकेशन के अंदर आप लॉगिन साइन अप करा रहे हो वो आपके डेटाबेस के अंदर आ रहा है और वो आपका एप्लीकेशन है, तो वो आपको इधर डालना पड़ता है। तो उसके पहले आप देख सकते हो इधर गूगल सर्विस जेसन करके आपको दिखेगा, तो इसको आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। तो इस पर आप जैसे क्लिक करोगे तो आपका ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। आप देख सकते हो जो कि मेरा पूछ लिया गया कि कहाँ मुझे इसे डाउनलोड करना, तो आप देख सकते हो गूगल नाम का मैंने एक फोल्डर बनाया, उसके अंदर मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। तो ये मैंने डाउनलोड कर लिया, ये फाइल आपको डाउनलोड करना कंपलसरी है। अभी फाइल डाउनलोड होने के बाद आपको इधर मैक्रोइड के अंदर आना है, जो कि kodular के अंदर आना है, आप जहाँ एप्लीकेशन अपना बना रहे हो, जहाँ अपना Google Sign इन का आप ऑप्शन लगा रहे हो, इधर आपको एसेट पे क्लिक करना है। एसेट पे क्लिक करने के बाद अपलोड एसेट, अपलोड एसेट मैंने जो अभी डाउनलोड किया उसे मुझे अपलोड करना पड़ेगा। तो इधर मैं डेस्कटॉप पे आ जाता हूँ। डेस्कटॉप पे आने के बाद आप देख सकते हो जैसे कि गूगल नाम का मेरा फोल्डर था, तो ये गूगल नाम का फोल्डर इसे मैं ओपन कर लेता हूँ। आप देख सकते हो ये वाला गूगल सर्विस जेसन करके ये मैंने जो कि फाइल इधर डाउनलोड किया अभी रिसेंटली, और इसे मैं ओपन कर लेता हूँ। तो जो कि ये मेरा इसके अंदर अपलोड हो गया, तो ये आपको अपलोड कर देना। अब अपलोड करने के बाद इसे मैं क्लोज कर देता हूँ। तो ये मैंने क्लोज कर दिया। अब इसके बाद फिर आपको इधर फाइल के अंदर आना, सेव प्रोजेक्ट पे क्लिक करना। सेव प्रोजेक्ट पे क्लिक करने के बाद वापस से फाइल के अंदर आना है और इधर आप देख सकते हो एक्सपोर्ट की स्टोर, ये आपको इस पे आपको क्लिक करना। तो इस पे जैसे क्लिक करोगे तो आपका एक की स्टोर रहेगा, वो आपका एक्सपोर्ट हो जाएगा। इसके हेल्प के थ्रू ही हम इधर ये आप डाल सकते हो अपने फिंगरप्रिंट का। तो इधर देख सकते हो जैसे गूगल फोल्डर के अंदर मैं ये सेव कर देता हूँ, एंड्रॉइड नाम से ये मैंने सेव कर दिया। तो आप देख सकते हो ये मेरा की स्टोर सेव हो चुका है। तो इसके बाद आपको एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा गूगल से। आप देख सकते हो गूगल पे सर्च करना है, तो गूगल पे आपको सर्च करना है की स्टोर एक्सप्लोरर। आप देख सकते हो की स्टोर एक्सप्लोरर 532 ऐसा करके आपको सर्च करना। तो आप देख सकते हो इस तरह आप डालिए। डालने के बाद आप देख सकते हो सबसे पहली वेबसाइट आएगी की स्टोर की, उसको आपको ओपन कर लेना। तो मैं न्यू टैब में ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आप देख सकते हो जो कि विंडो के लिए, मैक के लिए, लिनक्स के लिए और ऑल मतलब सभी के लिए आप देख सकते हो ये आपको सेटअप देखने को मिलेगा। तो ये सेटअप को आपको डाउनलोड करना है और इसे इंस्टॉल करना है। तो आप कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है आप सेलेक्ट कर लीजिए। आप जो कि एप्पल के अंदर अपना एप्लीकेशन बनाते हो तो आप मैक सेलेक्ट कर लीजिए, लिनक्स के अंदर बनाते हो तो लिनक्स का डाउनलोड कीजिए और विंडो के अंदर बनाते हो तो विंडो का डाउनलोड कीजिए। तो ये बहुत ही कम एमबी का, अब ये क्यों डाउनलोड कर रहे हैं, ये बहुत ही ज़रूरी है। इसके थ्रू ही हमने जो की स्टोर को एक्सपोर्ट किया हुआ है इसका हम फिंगरप्रिंट बनाएंगे, फिंगरप्रिंट सर्टिफिकेट बना के उसे हम अपलोड करेंगे फायरबेस के अंदर। तो आप देख सकते हो इधर आपको क्लिक करना और इसे आपको डाउनलोड कर लेना, डाउनलोड करके आपको इंस्टॉल कर लेना। इंस्टॉल करना बहुत ही सिंपल है। तो इधर मैं आपको एक और चीज़ बता दूं, जैसे आप इसे इंस्टॉल करोगे तो इंस्टॉल करते समय आपको कुछ इस तरह का ऑप्शन मिलेंगे।
तो आप देख सकते हो इधर आपको तीनों पे टिक रहने देना है और उसके बाद फिर आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। तो किसी पे भी अनटिक नहीं करना, तीनों पे आपको टिक रहने देना है। तो की स्टोर का सॉफ्टवेयर सक्सेसफुली इंस्टॉल होने के बाद हो सके आप ओपन करोगे तो ओपन करते समय आपको इस तरह का इशू आ सकता है। तो आप देख सकते हो this application require Java run time environment जो कि 1.7.0 जो कि इस तरह का आपको इशू आएगा। आ गया मतलब नहीं आता तो नो प्रॉब्लम, कोई इशू नहीं। इस टाइप का आपको लिख के आ जाता है, एप्लीकेशन नहीं ओपन होता है तो आप इस दो वीडियो को फॉलो कर लीजिए। तो आप देख सकते हो ये एक वीडियो जो कि फर्स्ट आपको ये वाला वीडियो देखना है, बाद में ये वाला वीडियो देखना है, जो कि दोनों तीन तीन चार चार मिनट का है। तो इसके अंदर एक सॉफ्टवेयर जो कि जावा का इंस्टॉल करने बोलेगा, वो चीज़ को आपको फॉलो करना है अपने कंप्यूटर के अंदर जो कि इंस्टॉल करना है। जो कि ये जो आप देख सकते हो की स्टोर जो मैंने आपको इंस्टॉल करने बोला, ये की स्टोर, तो एक की स्टोर जो जावा के सॉफ्टवेयर पे चलता है, जावा के रन टाइम एनवायरनमेंट पे चलता है, तो वो नहीं रहेगा आपके पीसी में, तो ये रन नहीं करेगा, मतलब प्रॉपर से ओपन नहीं होएगा। और ओपन हो गया तो मतलब आपने कभी कभार अपने पीसी में जावा इंस्टॉल किया रहेगा और पाथ वगैरह सेट किया हुआ है, और ओपन नहीं हुआ तो आप इस इन दो वीडियो को देख लीजिए। इन दोनों वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जो कि सबसे पहला जेडीके इंस्टॉल करना है, बाद में जे आर ई इंस्टॉल करना है, और ये बहुत ही सिंपल है, तो आप इन दोनों वीडियो को देख लीजिए। अब हम इसे ओपन कर लेते हैं। आप देख सकते हो ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होने के बाद मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। तो ओपन होने के बाद आपको ये क्लोज कर देना है। और इधर आप देख सकते हो क्रिएट की स्टोर और आप देख सकते हो ओपन है की एग्जिटिंग की स्टोर। तो आपको एग्जिटिंग की स्टोर पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जैसे कि डेस्कटॉप के अंदर तो गूगल फोल्डर के अंदर मैंने आप देख सकते हो की स्टोर जो कि मैंने मैक्रोइड का एक्सपोर्ट किया था वो मैंने इधर सेव किया, इसे मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो इधर पासवर्ड पूछा जाएगा, तो इधर आपको डालना है एंड्रॉइड। एंड्रॉइड डालना, आपको एंड्रॉइड की स्पेलिंग पता रहेगी, नहीं पता तो आप देख सकते हो एंड्रॉइड करके आप देख सकते हो ये स्पेलिंग आपको डालना है और ओके पे क्लिक करना, तो आपका ये ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद इस पर डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो ये आपको आपका फिंगरप्रिंट सर्टिफिकेट मिल गया है। इस पे फिंगरप्रिंट का आपको मार्क दिखेगा, इस पे आपको क्लिक करके इसे कॉपी कर लेना है। अब कॉपी करने के बाद इधर आपको ओके दबा देना। ओके पे प्रेस करने के बाद वापस से आपको आ जाना अपने फायरबेस के अंदर। तो आप देख सकते हो ये मैं फायरबेस के अंदर आ गया हूँ और इधर पूछा जाएगा ऐड फिंगरप्रिंट। ये नहीं ऐड करोगे तो आपका लॉगिन नहीं होएगा, लॉगिन का आपका नहीं वर्क करेगा। तो इधर ऐड फिंगरप्रिंट पे क्लिक करना है और इधर आपको ये पेस्ट कर देना है। ये पेस्ट कर दिया और उसके बाद फिर सेव पे क्लिक कर देना है। तो आप देख सकते हो सक्सेसफुली आपका फिंगरप्रिंट का सर्टिफिकेट जो कि इधर अपलोड हो चुका है। अब हम आ जाते हैं ऑथेंटिकेशन के अंदर। ऑथेंटिकेशन के अंदर का तो ऑथेंटिकेशन के अंदर आने के बाद आप देख सकते हो setup sign up in method. तो इधर आपको सेटअप करना पड़ेगा कैसे आप यूजर से साइन अप करा रहे हो। जैसे आप देख सकते हो फेसबुक का ऑप्शन आ जाता है, जो कि प्ले स्टोर का ऑप्शन आ जाता है और गूगल का ऑप्शन आ जाता है। तो हम गूगल के थ्रू साइन अप करा रहे हैं, तो ये गूगल पे आपको क्लिक करना है, जो कि गूगल के ईमेल आईडी वगैरह से हम साइन अप करा रहे हैं। और उसके बाद इधर आपको अनेबल पे क्लिक करना है और इधर आप देख सकते हो आपकी जो ईमेल एड्रेस है वो शो हो जाएगी, इस पर क्लिक कर देना और इधर आपको सेव पे क्लिक कर देना है। तो इतना सा प्रोसेस आपको फॉलो करना। तो ये प्रोसेस आपका कंप्लीट होने के बाद यूजर इजीली उसके अंदर लॉगिन कर पाएगा। तो अब हम इसे टेस्ट करके देख लेते हैं। तो जैसे आप देख सकते हो इधर मैं यूजर पे क्लिक करता हूँ। यूजर पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो इधर ये जो कि अनेबल कर देना है और इधर आप देख सकते हो इधर नो यूजर, क्योंकि एक भी यूजर आपको नहीं दिखेगा। तो इधर मैं इस प्रोजेक्ट को जो कि एक्सपोर्ट कर लेता हूँ। एक्सपोर्ट करके मैं इसे लॉगिन करके आपको दिखाता हूँ।
तो आप देख सकते हो मैंने ये एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर दिया, तो आपको मेरे मोबाइल स्क्रीन बगल में दिखते रहेगी। तो इधर मैं साइन इन विद गूगल पे क्लिक करता हूँ। तो इधर आप देख सकते हो मैं कंप्यूटर के अंदर मेरे फायरबेस के अंदर आ जाता हूँ। तो इधर आप देख सकते हो मेरे ईमेल एड्रेस शो हो रहे हैं, तो मैं कौन से ईमेल से इसके अंदर लॉगिन करना चाहता हूँ। तो जैसे आप देख सकते हो मैं एक ईमेल पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो मेरा लॉगिन सक्सेसफुली हो जाता है और जो मेरा इमेज था वो और जो नाम था और आप देख सकते हो मेरा ईमेल एड्रेस शो हो रहा है। तो इधर आप देख सकते हो मैं फायरबेस के अंदर रिफ्रेश करता हूँ, तो आप देख सकते हो जैसे मैंने रिफ्रेश किया तो इधर आप देख सकते हो महेंद्र सोलंकी जो कि मेरा ईमेल एड्रेस है वो इधर दिख जाता है। इधर आप देख सकते हो इधर जो कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि डिसेबल, डिलीट, रीसेट, इधर से आप ये सब चीज़ भी कर सकते हो। इधर आपको जो भी यूजर लॉगिन करेंगे वो दिख जाएगा। अब हम बात करते हैं जैसे कि आपने लॉगिन का तो सिस्टम बना लिया, पर आप जैसे कि कोई अर्निंग वगैरह की एप्लीकेशन बना रहे हो, कोई भी एप्लीकेशन का बना तो यूजर का डेटा कैसे आप यूज करोगे, यूजर का डेटा इस डेटाबेस में कैसे आप स्टोर कराओगे। जैसे आप देख सकते हो ये डेटाबेस इसके अंदर आप कैसे स्टोर कराओगे, तो वो चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। जैसे आप देख सकते हो जब आप यूजर से ईमेल के थ्रू लॉगिन कराते हो तो इधर लॉगिन सक्सेसफुली की स्क्रीन पे आते हो तो इधर आप देख सकते हो ब्लॉक के अंदर आने के बाद आप देख सकते हो इधर ये सेट वाले कंपोनेंट मिलते हैं जो हमारे टेक्स्ट के, जो कि लेबल के हमें सेट वाले कंपोनेंट मिलते हैं। तो इधर आपको क्या करना है, फायरबेस यूज करना है। जैसे आप नॉर्मल तरीके से फायरबेस यूज करते हो, जब आपने लॉगिन साइन अप का बनाया रहेगा तो फायरबेस यूज करना है। उसके बाद स्टोर्ड वैल्यू, स्टोर क्या कराना है, टेक्स्ट के अंदर आपको नेम लिखना है और उसके बाद फिर आपको यहाँ से जो लेबल है, जो यूजर का ईमेल एड्रेस है, उसका फोन नंबर है, उसका नाम है, वो आपको इधर से सेट वाला ले लेना है और वो वाला आपको इधर सेट कर देना है। इधर आप देख सकते हो टेक्स्ट वाला लेके सेट कर देना। आपको आपको नहीं समझ में आ रहा तो मैं आपको करके दिखा देता हूँ। जैसे आप देख सकते हो डिजाइनर में आता हूँ, डिजाइनर में आने के बाद ये गूगल के अंदर आता हूँ, फायरबेस का डेटा वाला ये मैंने ले लिया ब्लॉक, ये लेने के बाद ब्लॉक जो कि ब्लॉक पार्ट में आता हूँ, ब्लॉक पार्ट में आने के बाद आप देख सकते हो फायरबेस डेटाबेस, आप देख सकते हो इधर व्हेन स्क्रीन इनिशियलाइज, तो आप देख सकते हो जब स्क्रीन इनिशियलाइज होगी तो हमें क्या स्टोर कराना है, तो आप देख सकते हो फायरबेस स्टोर वैल्यू। अभी क्या स्टोर कराना है, जैसे आप देख सकते हो सबसे पहले टैग हमारा रहेगा नेम, तो आपको इधर टेक्स्ट लेना है, टेक्स्ट लेने के बाद देता आपको डाल देना है नेम, तो इधर मैं डाल देता हूँ ये नेम डाल दिया। उसके बाद फिर जो कि लेबल वन, लेबल वन के अंदर हमारा क्या है, इधर मैं डिजाइनर पार्ट में आ जाता हूँ जो कि लेबल वन के अंदर नेम है। तो इस तरह आप फायरबेस के अंदर अपना डेटा स्टोर करा सकते हो। तो आप देख सकते हो फायरबेस अलग अलग आपको फायरबेस के ये यूज़ करने हैं, यूज़ करने के बाद आप name, email address, phone number जो यूज़र के ईमेल के वो आप ऐसे एक्सेस करा सकते हो। और इधर आप इसका रिफर कोड वगैरह भी बना सकते हो और पॉइंट वगैरह के भी सिस्टम इधर बना सकते हो। वो बनाने के बाद ईजिली जब भी यूज़र लॉगिन करेगा गूगल के थ्रू तो इसके जो नाम रहेगा, उसका जो ईमेल एड्रेस ईमेल एड्रेस रहेगा वो एक्सेस करके इसके जो पॉइंट्स वगैरह सब एक्सेस हो जाएंगे। तो आपने कोई एप्लीकेशन बना रहेगा अर्निंग वगैरह के, तो आपको बहुत ही सिंपल तरीके से चीज़ समझ में आ जाएगी। तो I hope आपको समझ में आ गया रहेगा। तो आपको इसकी ए आई फाइल चाहिए तो ए आई फाइल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और आपने अभी तक मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो इधर रेड कलर का बटन दिख रहा है, इस पर क्लिक करके Subscribe कर दीजिए, क्योंकि मैं बहुत सारे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आते रहता हूँ जिससे आप अपना एप्लीकेशन और भी बेहतर और अच्छा बना पाए। तो आप देख सकते हो मैंने बहुत सारे मैक्रो एड kodular ठुमके बल के रिलेटेड मैंने वीडियोस बनाए हुए हैं। नीचे बेल आइकन दो, इस पर भी क्लिक कर दे तो जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। तो thank you so much for watching this video.